आज हम बनाएंगे बैजी टेवल चीज सेन्विज जो की बहुत ही कम समय में बनके तयार हो जाता है यहाँ पे मैंने कुछ सब्जियां ली हैं जैसे कि कटा हुआ प्याज कटा हुआ टमाटर उबला हुआ कॉन लिया है मैंने और यहाँ पे कटी हुआ सिम्बला मिश्ली है और हम इसको अच्छा से मिक्स करेंगे आपको जो सब्जियां पसंद हो वह आप ले सकते हैं जरूरी नहीं कि यही सब लें स्वाद अनसार नमक डालेंगे और नमक आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं और लाल मिर्स पाड़र डालेंगे आप जो भी तीका खाना पसंद करें तो ज्यादा डालें बच्चों के लिए बना रहे हैं तो कम डालें और इसको मिक्स कर लेंगे मैंने दो ब्रेड की स्लाइस ली है और हरे धनिय की चटनी लगाएंगे इस पर मैंने जो सबजियों की ये स्टफिंग बनाई थी वो इसके उपर लगाएंगे अब इसके ऊपर एक चीज स्लाइस रखेंगे और आपके पास जो चीज पड़ा हो वो आप टाल सकते हैं अब दूसरी स्लाइस ली है मैंने ब्रेड की अब इसके उपर टमेंटो सॉस लगाऊंगी और सैंविज को कवर कर दूँगी अच्छे से अब दूसरी स्लाइस अब एक तबह पर बटर डालिए अब सैंविज को मीडियम फिलेम पर अच्छे से टोस्ट कर लेंगे दूसरी सैड भी बटर लगाईए और ध्यान से पलट दीजिए सैंविज दोनों साइड से अच्छे से टोस्ट हो चुका है अब बाकी सैंविज भी अच्छे से टोस्ट कर लेंगे अच्छे से टोस्ट कर लेंगे सैन्विच को जैसा मन हो बैसा कट कर लीजिए और सर्व कर दीजिए प्रष्धिच 12 पर्ष्णtv स्थाइ्छ